पुराने जमाने में व्यापार का सामान लाने ले जाने का काम बंजारे करते थे एक बंजारा था वह अपने उंटों पर गाओं का माल सामान लाद कर शहरों में ले जाता था और वहां से मिसरी, गुड, मसाले, आदी भरकर गाओं तक ले आता था लाखों का व्यापार था उसका इसलिए लोग उसे लाखा बंजारा कहते थे लाखा के पास एक सुन्दर कुट्टा था कुट्टा बड़ा वफादार था राथ को वह बंजारे के पड़ाओ की रखवाली करता था अगर चोर लूटे रे पड़ाओ की तरफ आते दिखाई देते थे तो कुट्टा भौक भौक कर उन्हें दूर भगा देता था बंजारा अपने कुट्टे की वफादारी से बहुत खुश था एक बार बंजारा व्यापार में मार खा गया और रुपियों की जरूर अता पड़ी वहराधनपुर के एक सेट के पास पहुँचा उसने अपनी बात बताई रुपे तो मैं दे दूँगा मगर उसके बदले में तुम क्या गिर्वी रखोंगे सेट जी, मेरे पास फूटी कौडी भी नहीं है मैंने व्यापार में सब कुछ खो दिया है मेरी जबान पर विश्वास रखे और मुझे रुपे दे दीजिए मैं आपकी पूरी रकम सूट समेद एक साल में ही चुका दूँगा कोई बात नहीं तुमारे पास यह कुटा है तो तुम इसे ही जमानत के रुप में दे दो जब तुम सारे रुपे लोटा दूँगे तब मैं भी कुटा तुम्हें वापस दे दूँगा बंजारे को दुख तो बहुत हुआ अपने कुटे को देने में मगर कोई चारा नहीं था रुपे लेकर वह चला गया कुछ दिन भी थे एक बार सेट के यहां चूरी हुई कुटे ने चोरो का पीछा किया दूर जंगल में जाकर चोरो ने सारा माल सामान जमीन में गार दिया और वहां से नौदो ग्यारा हो गए कुट्टा वहां भौक भौक कर सेट को बताने लगा कि लुटे रे आपकी दुकान को तोड़ कर माल उठा ले गए है सेट तो हका बक्का ही रह गए कुट्टा सेट की धोती पकड़ कर आगे खीचने लगा सेट कुट्टे के पीछे पीछे चलने लगे जहां चोरों ने माल छिपाया था वहां जाकर कुत्ता अपने पैरों से मिट्टी खोदने लगा थोड़ा ही खोदने पर सब सामान निकलाया सेट की खुशी का कोई पार नहीं रहा वह कुत्ते को प्रेम से थप थपाने लगा कुत्ते की वफादारी पर वह मुक्द हो गया घर जाकर उसने एक चिट्टी लिखकर कुत्ते के गले के पट्टे में बांद कर कहा कुत्ते भाई जाओ तुम अपने मालिक लाखा बंजारा के पास तुम मुक्द हो कुट्टा खुश हो गया और अपने मालिक से मिलने के लिए जल्दी जल्दी भागने लगा इधर लाखा ने भी व्यापार में खूब रुपया कमाया वह सेट की उसी रकम को वापस करने के लिए उसी रास्ते से आ रहा था उसने दूर से अपने कुट्टे को अपनी ओर आते हुए देखा वह नाराज हो गया सोचने लगा कि कुट्टे ने मेरी जबान काट ली है उसने बेवफाई की है अब मैं सेट को क्या मूद खाऊंगा उसने आव देखा नताव बस कुट्टे के माथे पर लाठी का प्रहार कर दिया कुट्टा बेहोश होकर गिर पड़ा लाखा ने देखा कि कुट्टे के गले में एक चिठी बंधी है लाखा तुमारे कुट्टे ने मुझे सूथ समेथ रुपे लोटा दिये है अतहा कुत्ते को मैं मुक्त करता हूں, उसने मेरे घर चोरी किये माल सामान को वापस दिल्वा दिया है, खुश होकर मैंने स्वयम इसे मुक्त किया है लाखा तो चकित हो गया, वह चलाने लगा हाई, हाई यहां मैंने क्या कर दिया वह कुत्ते के शव को अपनी गोद में लेकर फूट फूट कर रोने लगा लेकिन अब पच्चताए होत क्या जब चिडिया चुक गई खेत उसने उस वफादार कुत्ते की समाधी बनवाई जो आज भी पाटर जिले के राधनपूर के तालाप के किनारे पर खड़ी है और उस कुत्ते की वफादारी की कथा संसार को सुना रही है पुराने जमाने में व्यापार का सामान लाने ले जाने का काम बंजारे करते थे एक बंजारा था वह अपने उंटों पर गाउं का माल सामान लाद कर शहरों में ले जाता था और वहां से मिसरी, गुड, मसाले, आदी भ गाओं तक ले आता था। लाखों का व्यापार था उसका। इसलिए लोग उसे लाखा बंजारा कहते थे। लाखा के पास एक संदर कुत्ता था। कुत्ता बड़ा वफादार था। रात को वह बंजारे के पड़ाव की रखवाली करता था। अगर चोर लुटेरे पड़ाव की तरफ आते दिखाई देते थे तो कुत्ता भौक भौक कर उन्हें दूर भगा देता था। बंजारा अपने कुत्ते की वफादारी से बहुत खुश था। एक बार बंजारा व्यापार में मार खा गया और रुपयों की जरुरत आ वह राधनपुर के एक सेट के पास पहुँचा उसने अपनी बात बताई। सेट ने कहा रुपय तो मैं दे दूँगा मगर उसके बदले में तुम क्या गिर्वी रखोगे। लाखा बोला सेट जी मेरी पास फुटी कौडी भी नहीं है। मैंने व्यापार में सब कुछ खो दूँगा। सेट बोले कोई बात नहीं। तुमारे पास यह कुटा है तो तुम इसे ही जमानत के रूप में दे दो। जब तुम सारे रुपय लोटा दोगे तब मैं भी कुटा तुम्हें वापस दे दूँगा। बंजारे को दुख तो बहुत हुआ अपने कुटे को दे पीछा किया। दूर जंगल में जाकर चोरों ने सारा माल सामान जमीन में गाड़ दिया और वहां से नौदो ग्यारा हो गए। कुटा वहां भौक भौक कर सेट को बताने लगा कि लुटेरे आपकी दुकान को तोड़ कर माल उठा ले गए हैं। सेट तो हक्का बका ही रह कुटा सेट की धोती पगड़ कर आगे खीचने लगा। सेट कुटे के पीछे-पीछे चलने लगे। जहां चोरों ने माल चिपाया था, वहां जाकर कुटा अपने पैरों से मिट्टी खोदने लगा। थोड़ा ही खोदने पर सब सामान निकल आया। सेट की खुशी का नहीं था। वह कुत्ते को प्रेम से थप थपाने लगा। कुत्ते की वफादारी पर वह बग्द हो गया। घर जाकर उसने एक चिठी लिखकर कुत्ते के गले के पट्टे में बांद कर कहा। कुत्ते भाई, जाओ, तुम अपने मालिक लाखा बंजारा के पास, तुम मुक्त हो। कुत्ता खुश हो गया और अपने मालिक से मिलने के लिए जल्दी जल्दी भागने लगा। इधर लाखा ने भी व्यापार में खूब रुपया कमाया। वह सेट को उसकी रकम वापस करन के लिए उसी रास्ते से आ रहा था। उसने दूर से अपने कुत्ते को अपनी और आते हुए देखा, वह नाराज हो गया। सोचने लगा के कुत्ते ने मेरी जबान काट ली है। उसने बेवफाई की है, अब मैं सेट को क्या मूह दिखाऊंगा। उसने आव देखा ना ता बस कुत्ते के माथे पर लाठी का प्रहार कर दिया। कुत्ता बेहोश हो कर गिर पड़ा। लाखा ने देखा कि कुत्ते के गले में एक चिठी बांधी है। उसने इसे खोल कर पढ़ा। लाखा, तुम्हारे कुत्ते ने मुझे सूद समेत रुपिये लोटा दिये हैं। अ राखा तो चकित हो गया। वह चलाने लगा, हाई यह मैंने क्या कर दिया। वह कुत्ते के शव को अपनी गोद में लेकर फूट फूट कर रोने लगा। लेकिन अब पच्ताए होत क्या। जब चिडिया चुक गई खेत। उसने उस वफादार कुत्ते की समाधी बनवाई, जो आज भी पाटर जिले के राधनपुर के तालाप की किनारे पर खड़ी है और उस कुत्ते की वफादारी की कथा संसार को सुना रही है।